Class 11 West Bengal Council of Higher Secondary Education, जिसमें हम लोग लेसन नंबर टू का इस वीडियो में फुल एनालिसिस करेंगे स्टडी मटेरियल का। इसके पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया है जो कि ये वाला है आपका लेसन नंबर वन के बारे में, तो वन के बारे में पूरा हो चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया रहेगा, आप उसको देख लीजिएगा। अब चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग लेसन नंबर टू, जिसमें हम लोग टोटल एनालिसिस करेंगे आपका लेसन नंबर टू का, और जिसमें हम लोग पूरा का पूरा जो स्टडी मटेरियल है आपका, जो आपका काउंसिल ने जो सिलेबस दिया है उसी के आधार पर मैंने अपना एक स्टडी मटेरियल बनाया है, उसको मैं आपको समझाऊंगा। जितना कम समय में हो सके समझाने की कोशिश करूंगा, नहीं तो लंबा होने से आप वीडियो नहीं देखते हो, लेकिन 40 मिनट के अंदर अंदर तक मैं कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर का नाम क्या है? इस चैप्टर का नाम है आपका economic problems and economic solution या economic system. Economic problems and economic system, ये एक्चुअली है क्या? देखिए, हम इस चैप्टर में किस बात पर चर्चा करेंगे कि इकोनॉमिकली यानी कि आर्थिक रूप से क्या-क्या प्रॉब्लम हमारे सामने आई और हमने उसका सॉल्यूशन क्या किया या सिस्टम हमने बनाया जिससे उसका सॉल्यूशन निकाला जा सके। एक एग्जांपल बताते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर एक मैं लड़का है, मैंने उसको चार चॉकलेट दिया। कितना चॉकलेट दिया? चार चॉकलेट दिया और कहा अपने दोस्तों में बांट लो। ये गया अपने दोस्तों के पास, इसके पास तीन दोस्त है, पहला, दूसरा और ये तीसरा। अब बताओ ये चारों मिलके चार दोस्त हो गए। मैंने कितना चॉकलेट दिया है? चार चॉकलेट दिया है, तो चारों एक एक करके बांट लेंगे, एकदम ऑब्वियस है, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको छह चॉकलेट दे दूं तब क्या होगा? तब इसके मन में आ जाएगा ना कि अब कितना करके चॉकलेट देना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या है कि एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम इसके सामने आ गया। अब इस इकोनॉमिक प्रॉब्लम का वो सोल्यूशन कैसे करेगा? एक सिस्टम बनाएगा। वो सिस्टम क्या बना सकता है? वो सिस्टम बना सकता है क्या कि चलो चार तो हम एक एक करके बांट लेंगे और दो जो बच गया है वहां पे वो हम आधा आधा करके बांट लेंगे, या फिर एक और काम भी कर सकते हैं, ठीक है, कि हम लोग लॉटरी करेंगे, जिसको जो मिला मिल गया मिल गया। तो बताइए हमने क्या है, जब भी कोई प्रॉब्लम आता है तो हम उसका सिस्टम ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो वही है इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स और इकोनॉमिक सिस्टम, तो दोनों के बारे में हम चर्चा करेंगे इस चैप्टर में, ठीक है। अब देखिए, मैं बताने के लिए तो बहुत सारा लंबा चौड़ा एक्सप्लेनेशन हो सकता है, मैं शॉर्टली इसलिए जा रहा हूं कि एक ही वीडियो में सारा का सारा कंप्लीट करा दूं और आपको एक ही वीडियो में जितना हो सके, जितना आपका सिलेबस में है कंप्लीट किया जा सके। वैसे किसी किसी का कंप्लेन होगा सर कि आप बहुत शॉर्टली बता रहे हैं, तो शॉर्टली तो बिल्कुल बता रहे हैं हम, बहुत लंबा प्रोसेस में नहीं जा रहे हैं, इसलिए नहीं जा रहे हैं ताकि आपका जितना कम समय में हो सके आप इसको याद कर लो। और वैसे मैं ऑफलाइन कराता हूं तो बहुत लंबा जाता हूं, ऑनलाइन में मैं बहुत ही कम वीडियो देखते हैं तो इसलिए मैं शॉर्टली कराता हूं। चलिए, तो यहां पर इस चैप्टर से लेसन नंबर टू से आपका काउंसिल ने क्या क्या क्वेश्चन पैटर्न दिया है देखिए। एक आपका एमसीक्यू आएगा, एक आपका वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन आएगा और एक आपका आएगा शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, एक दो नंबर का। तो एमसीक्यू के लिए यानी कि हमारा वन मार्क्स का जो है एमसीक्यू टॉपिक को अच्छा से समझ लेंगे ना तो एमसीक्यू आपका क्लियर हो जाएगा।
वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन भी टॉपिक को समझने पे है और शॉर्ट आंसर क्वेश्चन जो है वो भी टॉपिक को समझना है, यानी कि लंबा लंबा क्वेश्चन आंसर हमें नहीं ढूंढना है। हमारा जो टॉपिक दिया हुआ है, सिलेबस जो दिया हुआ है, देखिए इसके नीचे सिलेबस दिया हुआ है, ये देख के आपको थोड़ा डर लगेगा कि सर बहुत लंबा चौड़ा सिलेबस है, लेकिन टॉपिक दिया हुआ है। टॉपिक क्या है, एक से लेके बारह तक है। हम छोटा छोटा टॉपिक करके कंप्लीट करेंगे और जल्दी ही कंप्लीट कर लेंगे इसको, ठीक है। तीस पैंतीस मिनट लगेगा। चलिए मेरे साथ रहिए, आपको तीस पैंतीस मिनट में पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा और साथ ही साथ आपको चार नंबर लाने का कॉन्फिडेंट आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करें हमारा। और हाँ, ये वीडियो खत्म होने के बाद में तीन वीडियो और आएंगे। कौन कौन सा? एक आएगा एमसीक्यू, एमसीक्यू पे चर्चा करेंगे हम लोग। दूसरा होगा वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन और तीसरा होगा short answer question. Live class में क्लास इलेवन के लिए नहीं रखा हूं, अगर जरूरत पड़ा तो मैं Application में लाइव क्लास के लिए बुला दूंगा वहां पे, तब हम लोग इस में चर्चा कर सकते हैं। तो नहीं तो फिर हम लोग वीडियो क्लास में क्या करेंगे, इसको कंप्लीट करेंगे और एक एक करते रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का स्टडी मटेरियल, उसके बाद ये तीन वीडियो बाद में आएंगे, वो देख लेंगे, ठीक है। चलिए पहला टॉपिक, टॉपिक वो पहले वाले से दिया गया है तो बार बार मैं वहां जाऊंगा नहीं तो समय का खपत होगा, इसलिए नंबर वन टॉपिक है आपका relative scarcity in economic problems. तो पहला बात को हम लोग समझ लेते हैं, रिलेटिव स्केर्सिटी यानी कि सापेक्षिक सीमितता किसे कहते हैं। बिना एग्जाम्पल का कुछ समझ में नहीं आता है, बिना एग्जाम्पल के साथ चलेंगे तो बेटर होगा और आपके आसपास ऐसा होता भी है। देखिए क्या, देखिए इसके बारे में हम लोगों ने थोड़ा सा चर्चा लेसन नंबर वन में किया था। सीमितता किसे कहते हैं, ठीक है। सीमितता क्या होता है, अगर हमारे पास, चलो एक हम उदाहरण देते हैं, अगर यहां पर ये गांव है, इस गांव में अगर मान लो कि सौ लोग रहते हैं, कितने लोग रहते हैं, सौ लोग रहते हैं, और सौ का सौ करोड़पति है, सारे के सारे करोड़पति है, तो बताइए यहां economics ज्यादा काम करेगा या फिर अगर हम दूसरा वाला एक गांव बनाते हैं, ठीक है, और दूसरा वाला गांव में दे देते हैं, यहां भी सौ लोग रहते हैं लेकिन यहां पर दस लोग बहुत अमीर हैं, आ, मतलब आपका नौ सौ लोग गरीब है और बहुत ज्यादा गरीब आपका नब्बे लोग है, सॉरी नब्बे बोलते हैं यहाँ पे, आ, ऐसे करके ये सौ है तो दस नब्बे हो गया। देखिए डिफरेंस जहां ज्यादा होगा, अलग अलग ज्यादा जहां होगा ना, वहां economics पनपेगा। कैसे पनपेगा, इसी को है यहाँ रिलेटिव स्केर्सिटी। क्या है मतलब समझिए, यहाँ पे एक कहानी बताते हैं। कहानी क्या है, एक आइलैंड है, उस आइलैंड में ये एक दो तीन चार पांच, और ये छठा के पास में भी था। ये जो नारियल का पेड़ है ना, वो छठे के पास में भी था। हम छठे के पास ही बना देते हैं, अभी रोने की जरूरत नहीं है इसको। तो छह के छह के पास नारियल का पेड़ है, नारियल उगता, उगता है। क्या कोई भी व्यक्ति यहाँ, कोई भी व्यक्ति क्या एक दूसरे को नारियल बेच सकता है क्या? नहीं बेच सकता है। क्यों नहीं बेच सकता है? क्योंकि वो इसके पास जाएगा तो बोलेगा मेरे पास तो नारियल ऑलरेडी है, सीमित मतलब उसके पास में कमी कोई चीज का है नहीं, तो बताइए क्या होगा। अब एक दिन क्या हुआ, बहुत जोर की बारिश, मतलब आंधी तूफान आ गया, बेचारे इसकी नारियल का पेड़ का क्या हो गया, नारियल बह गया। अब बताइए इसके पास कमी आ गई, कमी क्या हो गई, इसके पास नहीं है अब नारियल। तब ये पांचों ट्राई कर सकता नहीं इसके ऊपर में कि हाँ मेरा वाला नारियल क्या करो आप ले लो, खरीद लो, ठीक है। तो बताइए मार्केट तभी क्रिएट होगा जब वहां पर क्या हो, सीमितता हो, यानी कि कमी आ जाए कोई चीज का। तो इसी को कहते हैं रिलेटिव स्केर्सिटी, यानी कि जब भी कोई सीमितता होती है, सीमितता मतलब कि कोई वस्तु का कम हो जाना। जैसे देखिए आपके चारों तरफ में देखिएगा, क्या कोई बाहर में बैठ के पत्ता बिक्री करता है क्या? पत्ता, पत्ता मतलब कि, या आपको बाहर में बैठ के पत्थर वगैरह बिक्री करता है क्या? बाहर में जो हमेशा चारों तरफ बहुत ज्यादा हवा मिलता है, तो हवा का कोई मार्केट होता है? नहीं होता है। जल का कोई मार्केट होता है? नहीं होता है। लेकिन बोतल में बेचते हैं वो अलग बात है, लेकिन पानी तो हम कहीं से भी जाके क्या कर सकते हैं, पी सकते हैं, क्योंकि पानी बहुत ज्यादा है हमारे दुनिया में। तो कहने का मतलब है जो चीज सबसे ज्यादा है उसका कोई मार्केट नहीं होता है, क्योंकि उसमें सीमितता नहीं होती है। तो मार्केट कब बनेगा या economics में कब घुसेंगे? जब वो रिलेटिव स्केर्सिटी आएगा। तो किसे कहते हैं? जहां पर वस्तु की आपूर्ति यानी कि सप्लाई जो है वो सीमित सीमित हो जाए। हमारे पास देखिए, हम कोई डिमांड करते हैं, मांग करते हैं, तो हमारे पास सप्लाई होती है। हम मांग कर रहे हैं सोना का, चांदी का, तो सोना क्या है, बहुत कम है ना, उसका मार्केट में वैल्यू ज्यादा है। हम मांग कर रहे हैं किसका, चलिए मांग करते हैं हम लोग हवा का, तो हवा का कोई मार्केट नहीं, क्योंकि हमारे पास है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है, सप्लाई बहुत ज्यादा है, तो उसका कोई सीमितता नहीं है। लेकिन जहां पर वो सप्लाई कम हो जाता है वहीं पर सीमितता का प्रश्न आ जाता है। दूसरे शब्दों में कहेंगे कि सापेक्ष सीमितता क्या है, जहां आपूर्ति मांग को पूरा नहीं कर पाती है उसे कहेंगे हम रिलेटिव स्केर्सिटी। क्लियर? तो यहां पर देखिए अब हम आते हैं थोड़ा economics वाला में। हमारी जरूरतें क्या है, अनलिमिटेड बहुत ज्यादा है, हर चीज चाहिए हमें, ठीक है, लेकिन रिसोर्सेज क्या है, लिमिटेड। क्या सबके पास वैसा है? नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ता है, चॉइस करना पड़ता है। लेसन नंबर वन में भी पढ़े हम लोग। अब ये जो चॉइस करने में हमें आती है कुछ कुछ प्रॉब्लम। क्या प्रॉब्लम आती है, जैसे आपके पास सौ रुपया है, मार्केट में जाओ तो बहुत सारा सामान है ना जो सौ रुपए में आ सकता है आपके पास में, तो चॉइस तो करना पड़ेगा आपको। कोई एक को चॉइस करेंगे ना, तो वो चॉइस कौन करवाता है, वो करवाता है economics करवाता है, और उसी को हम लोग इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम्स कहते हैं अपनी economics की परिभाषा में, ठीक। तो क्या समझे इसमें कि economics जो है वो कहां से पनपा, जब हमारे पास में रिलेटिव स्केर्सिटी होता है तब चॉइस की मामला आता है, और जब चॉइस करते हैं तब वो उसको कहते हैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम। क्लियर? आपको जब मैं एमसीक्यू, एसएक्यू और एलएक्यू करवा, एसएक्यू और वेरी शॉर्ट आंसर करवाऊंगा ना, उसमें इसका क्वेश्चन के साथ तो एक्सप्लेनेशन कर दूंगा तो और ज्यादा बेटर होगा, ठीक। तो चलिए और आगे बढ़ते हैं हम लोग दो नंबर में। दो नंबर पॉइंट क्या कह रहा है इसमें देखिए, तीन सवाल, थ्री फंडामेंटल economics, दो नंबर टॉपिक जो है वो क्या है, three fundamental economics question every society must address. तीन सवाल जो हर सोसाइटी को थोड़ा समझना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। वो तीन सवाल क्या है, एग्जाम में आता भी है। वो तीन सवाल है आपका what, हाउ एंड हुम, तीन सवाल। व्हाट का मतलब क्या उत्पादन। देखिए economics में क्या होता है, हर चीज का उत्पादन किया जाता है, बनाते हैं हम लोग कोई चीज को, तो हम उत्पादन कैसे करेंगे, क्या उत्पादन करेंगे, ये सवाल हमारे मन में होना चाहिए। हाउ कैसे करेंगे, ये भी हमारे मन में सवाल होना चाहिए, और किसके लिए करेंगे वो भी सवाल होना चाहिए। तो तीन सवाल है, कौन कौन से, किन वस्तुओं का और सेवाओं का उत्पादन किया जाए। अब किन वस्तुओं से आपके मन में सवाल आएगा, सर किन वस्तु का उत्पादन हम क्यों सोचे, जिससे समाज का भला हो। आप अगर मान लो कि सारे लोग जानते हैं कि दारू बहुत ज्यादा बिक्री होता है, तो सारे लोग क्या दारू बनाना स्टार्ट कर दे, इससे समाज का भला नहीं होगा। तो देखिए कोई वस्तु ऐसा बनाना चाहिए जो समाज का भला हो, तो क्या वस्तु का उत्पादन करना है वो पहले सोचना पड़ेगा। फिर हम लोग किस तरह से करेंगे, जैसे देखिए हम लोग उत्पादन कर रहे हैं उसका तरीका भी होता है। तरीका क्या है, जैसे मान लीजिए आप कहीं पर बाजार में चाउमीन खाने जाते हो तो आपके मन में एक बात होती है ना कि वो चाउमीन बनाने वाला सही चाउमीन बना के हमको दे रहा है, लेकिन कभी आपने सोचा है कि वो चाउमीन में उसने क्या रखा है नहीं रखा है, कि आपको उसके ऊपर भरोसा है। क्यों भरोसा है? क्योंकि वो तीनों सवालों को क्या कर रहा है, वो अपने साथ लेके चल रहा है कि हमें क्या बनाना है, कैसे बनाना है, कैसे बनाना है, इस तरह से बनाना है कि लोगों का सेहत खराब ना हो। अगर सेहत खराब होगा तो मेरे पास आएगा नहीं, तो कैसे बनाना है ये भी मन में आना चाहिए। तो हम लोग उसका उत्पादन कैसे करेंगे, ऐसा करेंगे कि समाज का भला हो। और तीसरा जो हो गया वो हो गया होम, किसके लिए करेंगे हम लोग, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आप कोई वस्तु का निर्माण कर रहे हैं, चलिए आलू बना रहे हैं, तो आलू तो सब खाता है, ठीक है, उसके लिए सबके लिए सबके लिए उत्पादन कर रहे हैं। तो उसी प्रकार से आपका क्या होता है कि हर एक उत्पादन के पीछे समाज में तीन सवाल होते हैं। व्हाट, क्या उत्पादन करना है, हाउ, कैसे उत्पादन करना है, और होम, किसके लिए उत्पादन करना है, ठीक। तो ये हमने समझ लिया। थर्ड नंबर टॉपिक में आएंगे। अब देखिए उत्पादन तो हमने कर लिया, अब तीन जो गोल है, छह गोल, सिक्स ब्रॉड गोल्स है, सोशल गोल्स, जो कि हमें समाज में चाहिए। कैसा समाज में चाहिए? अगर हम economics में रहते हैं, आर्थिक समाज है हमारा, तो छह चीजें हमारे पास में होनी चाहिए जो सरकार मुहैया कराती है। क्या कराती है वो छह गोल होते हैं। पहला होता है एफिशिएंसी, यानी कि कुशलता। कोई भी काम हम करें तो कुशलता पूर्वक करें, उसका मतलब उसका बंदोबस्त कौन करता है? सरकार। देखिए आप कोई भी वस्तु का उत्पादन करें, आप लोग जानते हो ना कि जैसे अगर कोई ठेला वाला, अगर मतलब चॉप लग, मतलब होटल वाला कोई सामान बिक्री कर रहा है, मिठाई वगैरह कर रहा है, तो उसके ऊपर में भी क्या होता है, कोई एक बैठा होता है जो उसके ऊपर निगरानी रखता है कि हाँ वो सही से काम कर रहा है कि नहीं, यानी कुशलता पूर्वक काम कर रहा है कि नहीं। जैसे बहुत जगह रेड पड़ता है, बोलता है कि आपका खाना का खाना का जो लेवल है वो सही नहीं है। कुछ दिन पहले मैगी के साथ हुआ था, मैगी में कुछ ऐसा चीज पाया गया, उसको बंद करवा दिया गया, ठीक है। तो देखिए यहां पर यह कुशलतापूर्वक होना चाहिए। दूसरा हो गया इक्विटी, सभी के लिए होना चाहिए, ठीक है। जो भी हम economics में करे वो सबके लिए, जैसे यहां पर तीन आदमी दिख रहे हैं, ये लंबे वाला है, ये छोटा वाला है, वो सबसे छोटा है, तो हम क्या किए, छोटा सा इससे बड़ा टेबल दे दिए, इससे बड़ा टेबल दिया, यानी तीनों को हम समान रूप से क्या करेंगे, देखेंगे।
फ्रीडम, स्वतंत्रता, हमें लोगों को ऐसा बनाना चाहिए ताकि वो अपने मनपसंद का कोई भी काम क्या करे, कर सके। ऐसा नहीं कि हाँ वो करने में क्या हो, पीछे हट जाए, तो इससे क्या होगा, हमारा समाज में आर्थिक प्रॉब्लम्स क्रिएट होगा। तो ये हो गया, सभी के लिए होना चाहिए। ग्रोथ, हमारे समाज में ऐसा होना चाहिए कि सभी कोई क्या करे, ग्रोथ कर सके, ऊपर की तरफ जा सके, ऊपर मतलब कि हर तरह से पैसा कमा सके। सिक्योरिटी, जो पैसा हम कमा रहे हैं उसके ऊपर में सुरक्षा भी हमें क्या देता है, मिलना चाहिए। जैसे मान लो हम पैसा कमा रहे हैं, शाम को कोई आया लूट के लेके चला गया, तो वो भी सही नहीं है। तो क्या होगा, सुरक्षा भी हमें प्रदान करना पड़ेगा। और स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी स्थिरता, कोई भी काम करो तो स्टेबल होना चाहिए, ऐसा नहीं कल हो के वो बंद ही हो जाए, ठीक है, ऐसा नहीं। तो ये छह चीजें हैं जो हमें मानकर चलना पड़ेगा और हम लोग क्या करेंगे, उसको समझ के चलेंगे, ठीक है। तो छह गोल हमारा कंप्लीट होना चाहिए। तो तीन क्वेश्चन है और छह गोल हो गया। नेक्स्ट आते हैं हम लोग private property and market economy. ये आपका टॉपिक जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है आपका सिलेबस के हिसाब से और आपका क्वेश्चन पैटर्न के हिसाब से, और बार बार यहां से क्वेश्चन आता है। क्या है समझिए, प्राइवेट प्रॉपर्टी किसे कहते हैं। हमारे यहां सरकार है और हमारी प्रॉपर्टी है। अगर हमारी प्रॉपर्टी यानी हमारे घर पर अगर मेरा ही अधिकार है तो वो प्राइवेट प्रॉपर्टी कहलाएगा। लेकिन उस घर पे अगर सरकार का अधिकार हो जाए, वो जब चाहे हमें क्या करे, निकाल सके, तो वो प्लान्ड इकोनॉमी का सहारा होता है, वो उसको उसे और कहते हैं पब्लिक प्रॉपर्टी कहते हैं। तो ये हो गया प्राइवेट प्रॉपर्टी। यहां पर देखिए सरकार अपना हाथ बढ़ा रहा है और मैं कह रहा हूं नहीं ये मेरा है, मतलब आप नहीं ले सकते हो। तो कहने का मतलब है कि सरकार, प्राइवेट प्रॉपर्टी क्या होता है कि वो प्रॉपर्टी जिसका मालिक कोई व्यक्ति होता है या समूह होता है जो उस पर अपना अधिकार जमा के रखता है, ठीक। इसके क्या क्या विशेषताएं हैं, ये आपका एसएक्यू में काम आएगा। क्या विशेषताएं हैं कि एकाधिकार संपत्ति होती है, उसकी खुद की होती है। दूसरा क्या हो गया, उसका मूल्य के निर्धारण, हम कितना रुपया में बेचेंगे, कितना में खरीदेंगे, वो निर्धारण कौन करेगा, उस, उस, उस जगह का या उस वस्तु का मालिक करेगा, ठीक। मेरिट क्या है, इसका गुण क्या है, ये लोगों को मेहनत करने के लिए क्या करता है, प्रेरित करता है। क्यों करता है? अगर हम अब ज्यादा मेहनत करेंगे तो हमारे पास ज्यादा एसेट होगा, ज्यादा हम घर खरीद पाएंगे, ज्यादा हम सामान खरीद पाएंगे। अगर मान लीजिए हमने बहुत सारा सामान खरीद लिया और सरकार बोलती है वो मेरा है, आपका नहीं है, तो हमें वो खरीदने का मजा आएगा? नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि हम ज्यादा मेहनत करेंगे नहीं, क्योंकि आज नहीं तो कल तो सरकार ले ही लेगी हमसे। तो जो हम, मेरा पूरा अधिकार रहेगा जिसके ऊपर में, वो उसको मेहनत करने के लिए मैं क्या होऊंगा, ज्यादा सामने आऊंगा, ठीक है। तो ये क्या है, मेहनत करने के लिए क्या करता है, प्रेरित करता है। दूसरा हो गया निजी संपत्ति भविष्य को सुरक्षित रखती है। भविष्य को कैसे सुरक्षित रहेगी? मान लीजिए मेरे घर में कोई आपदा आ गई, किसी का एक्सीडेंट हो गया, या फिर कोई ऐसा चीज आ गया कि पैसे की बहुत जरूरत है, तो मैं अपना प्रॉपर्टी क्या कर सकता हूं, बेच के और अपना जो काम है वो कर सकता हूं, तो भविष्य मेरा क्या है, सुरक्षित है। अगर वही जो प्रॉपर्टी है वो अगर सरकार का है तो सरकार तो हमको बेचने नहीं देगी, इसलिए प्राइवेट प्रॉपर्टी ये फायदे की बात है। ठीक, डीमेरिट्स क्या है, लोगों को लालची बना देता है, बिल्कुल बना देता है। ज्यादा से ज्यादा हम पैसा कमाना चाहते हैं कि मेरे पास क्या हो, सब सुविधाएं क्या हो, मौजूद हो, तो ये हमें लालची बना देता है और नैतिकता में कमी आती है। हम लोग मतलब कभी कभी क्या होते हैं, ज्यादा पैसा कमाने के चक्कर में बहुत ज्यादा ठगी का इस्तेमाल करने लगते हैं, लोगों को ठगते हैं, इसमें नैतिकता की क्या होती है, कमी आ जाती है। या लोगों में असमानता को क्या करता है, बढ़ाता है। कैसे बढ़ाता है, अगर कोई ज्यादा आ, मतलब अच्छा काम कर रहा है, मान लीजिए बहुत ज्यादा अमीर हो जाएगा, लेकिन जो नहीं कर पा रहा है वो गरीब का गरीब ही होता जाएगा। तो असमानता जो है, गरीब गरीब, अमीर अमीर होता जा रहा है, इसको बोलते हैं असमानता। तो असमानता बढ़ते जाएगा इसमें प्राइवेट प्रॉपर्टी में। ठीक, नेक्स्ट आते हैं हम लोग मार्केट इकोनॉमी। ये प्राइवेट प्रॉपर्टी से ही नेक्स्ट टॉपिक निकला है हमारा मार्केट इकोनॉमी, जो कि उसी को कहा जाता है कैपिटल इकोनॉमी या फिर कैपिटलिज्म कहा जाता है। वही कॉन्सेप्ट है, बस थोड़ा और उसको क्या करना है, एलाबोरेट करना है। क्या है इसमें, एक ऐसी बाजार व्यवस्था जिसमें आर्थिक निर्णय और वस्तुओं का सेवाओं का मूल्य के निर्धारण देश के व्यक्तिगत नागरिकों और व्यवसायों के बीच हो जाता है। इसमें सरकार कुछ नहीं करती है। जैसे मान लीजिए कोई वस्तु का जो दाम है कितना होना चाहिए वो सरकार डिसाइड नहीं करेगी, कौन करेगा, बेचने वाला और खरीदने वाला। कैसे, जैसे मान लीजिए ये व्यक्ति है, ये व्यक्ति है, ये एक फूल का टोकरी लेके आया है और बेच रहा है, बोल रहा है कि पचास रुपए में एक फूल हम बेचेंगे, गेंदा का फूल है पचास रुपए में बेचेंगे, कोई खरीद नहीं रहा है। तो इसने क्या किया, दाम को घटा दिया, कितना कर दिया, ट्वेंटी कर दिया, अब भी कोई नहीं खरीद रहा, बोला पांच रुपए में खरीदेंगे, तब क्या हो गया, सारे सारे बिकने स्टार्ट हो गए। कहने का मतलब है कि दाम घटाने से वो बिक रहा है वहां पे, तो दोनों का सहमति से हो रहा है। तो प्राइस मैकेनिज्म इसको कहते हैं, जिसमें दोनों मिलकर आपस में क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं कि हम कितना रुपए में क्या करेंगे, सामान को बेचेंगे। तो इसका कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है जो आपके एग्जाम में आता है, वो क्या है। पहला है प्राइवेट ओनरशिप, जो सामान है वो किसका है, उसका खुद का है। प्रॉफिट मैक्सिमम, इसमें लोग हमेशा ज्यादा क्या चाहते हैं, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट करना चाहते हैं, ताकि उसका सामान उसी के पास में, चूंकि उसका सामान उसी के पास रहता है तो ज्यादा प्रॉफिट करेगा तो ज्यादा माल, ज्यादा बड़ा आदमी बन सकता है। इकोनॉमिक इनइक्वलिटी यानी कि आर्थिक असमानता, बिल्कुल सही, आर्थिक रूप से कोई ज्यादा अमीर बनना चाहता है और कोई क्या होता है, गरीब ही रह जाता है। क्लास कंफ्लिक्ट, यहां क्लास आती है। कैसे क्लास आता है, क्योंकि चूंकि ये ज्यादा पैसे बनाने की होड़ है, तो कोई मालिक है वो अपने कारीगरों को कम पैसा देगा ताकि वो ज्यादा से ज्यादा क्या करे, मुनाफा कमा सके, और कारीगर क्या चाहेगा कि ज्यादा से ज्यादा हमको भी क्या मिले, मुनाफा मिले। तो दोनों के बीच में हमेशा क्या होगा, कंफ्लिक्ट तो होगा, द्वंद्व तो रहेगा दोनों के बीच में कि हमको ज्यादा। इसमें आप देखते हो ना कहीं कहीं पे स्ट्राइक हो जाता है, जो लेबर कहते हैं कि मुझे मेरा तनख्वाह बढ़ाओ, मालिक कहता है नहीं बढ़ाएंगे, तो दोनों के बीच में कंफ्लिक्ट होता है क्योंकि दोनों अपने फायदे सोचते हैं।
ट्रेड साइकिल, ट्रेड साइकिल का मतलब होता है इसमें कि इसमें बिजनेस साइकिल आता रहेगा। बिजनेस साइकिल का मतलब हो गया आपका कि कभी बहुत ज्यादा अच्छा बिजनेस होगा, फिर थोड़ा घटेगा, फिर और घट के फिर ये ऊपर की तरफ फिर से आ जाएगा। ये क्या होता है, जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पे समझिए कि आपका स्वेटर का बिजनेस है, तो स्वेटर का बिजनेस दिसंबर महीना में भयंकर बिक्री हो रहा है, मार्च अप्रैल आते थे घट जाएगा, मई जून आते आते पूरा ही घट जाएगा, फिर नवंबर दिसंबर आएगा तो फिर क्या हो गया, बढ़ गया। तो ये ट्रेड साइकिल होता है, किसमें है, प्राइवेट या मार्केट इकोनॉमी में है। प्राइस मैकेनिज्म, प्राइस मैकेनिज्म का मतलब क्या है कि प्राइस का निर्धारण, वस्तु के मूल्य का निर्धारण दोनों को मिलकर होता है, क्रेता और विक्रेता, खरीदने वाला और बेचने वाला। अगर बेचने वाला बोलता है मैं इतना में ही बेचूंगा तो जरूरी नहीं है, वो आदमी क्या करता है उसको उतना में नहीं खरीद सकता तो छोड़ देता है। लोग क्या करते हैं, दाम घटा लेते हैं और उसको उसको बेच देते हैं। ठीक, तो ये हो गया आपका मार्केट इकोनॉमी। फीचर क्या है इसका, बाजार अर्थव्यवस्था में क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होती है। इसमें मूल्य का निर्धारण अपने आप हो जाता है, जिसको क्या कहते हैं, इनविजिबल हैंड कहते हैं। ये एडम स्मिथ ने कहा था। गुण क्या है, यह उत्पादन में वृद्धि को क्या करता है, प्रोत्साहित करता है। जितना ज्यादा उत्पादन करेंगे हम उतना ज्यादा क्या हो जाएंगे, ऊपर बड़े बनेंगे। मूल्य प्रणाली बाजार शक्तियों की निर्धारित होती है और ये मनमानी नहीं चलती है, तुम मनमानी रूप से नहीं बेच सकते क्योंकि दूसरा वाला भी बेच रहा है। ठीक है, तीसरा नंबर हो गया डीमेरिट्स, आर्थिक असमानता में वृद्धि होती है। आर्थिक रूप से कोई ज्यादा ऊंचा, कोई ज्यादा अमीर होता है, कोई गरीब हो जाता है, और ये वर्ग संघर्ष को और बेरोजगारी को क्या करता है, बढ़ावा देता है। तो क्लियर हुआ ये चीज। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं हम लोग, जो कि है Adam Smith as one of the early free market philosopher. Free market क्या है समझिए। सोलहवीं शताब्दी में क्या हुआ था, इंग्लैंड में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ था। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के तहत क्या हुआ था, जो लोग हाथ से बनाते थे कोई सामान को, अब वो मशीन से बनाने लगे। तो मशीन से जब बनाएंगे तो ज्यादा उत्पादन होगा, अब ज्यादा उत्पादन होगा तो उसको बेचने के लिए मार्केट भी चाहिए। तो एडम स्मिथ ने, इंग्लैंड के थे, उन्होंने क्या कहा कि चलो एक काम करते हैं, हम ऐसा कॉन्सेप्ट लाते हैं ताकि लोग एक जगह से दूसरे देश में भी जाके क्या करें, अपने सामान को बेच सके। जैसे मान लीजिए आपके सामान में अगर बाहर का आकर बेचेगा और तो यहाँ के लोग क्या होंगे, यहाँ के जो बेचने वाले गुस्सा नहीं होंगे। लेकिन आज की दुनिया में देखें तो बाहर से लोग आके बेचते हैं, गुस्सा होता है नहीं। शुरुआत किसने किया था, ये एडम भैया ने किया था। क्यों किया था, ताकि उसका क्या हो जाए, मोटिव क्लियर, मोटिव क्या हो, कंप्लीट हो जाए। क्या था मोटिव कि अपना जो सामान है बाहर के देशों में बेचना। उन्होंने नियम क्या बनाया कि कोई भी देश दूसरे देश में जाकर अपने सामान को बेच सकता है। ठीक है, इसी को कहा गया था फ्री मार्केट का कॉन्सेप्ट, जो कि किसने दिया था, एडम स्मिथ ने दिया था। और इन्होंने कहा था कि ये मार्केट सिस्टम जो है वो इनविजिबल हैंड है। क्यों है? क्योंकि इसका जो मूल्य का निर्धारण होता है वो अपने आप ही हो जाता है, कहां से होता है पता नहीं चलता, पर हो जाता है। ठीक है, कभी कभी आप लोग लगता होगा ना कि हाँ ये आलू जो है बीस रुपए किलो ही बिक क्यों बिक रहा है, कभी तीस रुपए हो जाता है, कभी चालीस रुपए हो जाता है, वो इनविजिबल हैंड की वजह से होता है। जैसे ही मतलब प्रोडक्शन घटता है दाम बढ़ जाता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं छह नंबर टॉपिक, स्टेट प्रॉपर्टी या प्लान्ड इकोनॉमी या फीचर्स मेरिट्स एंड डिमेरिट्स समझेंगे। स्टेट प्रॉपर्टी क्या है या प्लान्ड इकोनॉमी क्या है, इसको पब्लिक प्रॉपर्टी भी कहते हैं।
ये देखिए सरकार है, ये क्या है, सरकार का हाथ है, ये जैसा चला रही है, देखिए कठपुतली के जैसे चलाएगा वो चलेगी। क्या होता है, प्राइवेट वाला में क्या था कि जो सामान था वो आपका था, गवर्नमेंट ये स्टेट प्रॉपर्टी क्या है, जो भी सामान है वो किसका है, जो भी प्रॉपर्टी है वो किसका है, सरकार का है। अब सरकार डिसाइड करेगी कि आपको कैसे क्या करना, उत्पादन करना, किस सामान को उत्पादन करेंगे, किसको कितना में बेचेंगे, क्या कैसे करेंगे, सारा इकोनॉमिक एक्टिविटी कौन क्रिएट, कौन कंट्रोल करता है, तो वो सरकार करती है। आप उसके इशारों पे क्या करते हो, इधर उधर नाचते हो। तो देखिए इसी को क्या कहते हैं, स्टेट प्रॉपर्टी। अब इसी को प्लान्ड इकोनॉमी क्यों कहते हैं, क्योंकि सरकार पूरे साल भर का प्लानिंग कर लेती है कि हमें इतना से इतना महीना ये उत्पादन करना है, इतना से इतना मुझे ऐसे करना है, इन लोगों को ये काम पे लगाना है, इन लोगों को ये काम पे लगाना है। तो इसको कहते हैं प्लान्ड इकोनॉमी। आजकल के दुनिया में बहुत कम जगह पे ऐसा देखने को मिलता है प्लान्ड इकोनॉमी, लेकिन है यहां पर। देखिए तो इसमें फीचर क्या है, यह उत्पादन और वितरण पर सरकारी नियंत्रण होता है, बिल्कुल सही। दो नंबर है कि समाज कल्याण मुख्य उद्देश्य होता है, किसी एक व्यक्ति का कल्याण नहीं है, यहां समाज का कल्याण है, पूरे समाज को यहां पर देखा जाता है। देखिए प्राइवेट वाला में क्या था, एक आदमी ज्यादा अच्छा काम कर रहा है वो बड़ा आदमी बन गया, लेकिन इसमें क्या होगा, सरकार देखेगी नहीं सबको काम करना है और सबको बड़ा बनना है। मेरिट्स क्या है, आय वितरण की असमानता में कमी आती है। बस इसमें यह हो गया कि कोई ज्यादा अमीर बन नहीं सकता है, तो सभी क्या होगा, बराबर वाले, बराबर मतलब कि एकदम एकदम सभी कमाएंगे, ठीक है। अच्छा, संसाधन का उचित उपयोग होगा। होता क्या है कि अगर मान लीजिए कोई जमीन है, मान लीजिए मैं बहुत अमीर हूं और अमीर होकर मैंने बहुत सारा जमीन खरीद लिया, ठीक, और मैंने खेती सिर्फ इतना में किया क्योंकि मैं क्या हूं, बहुत ज्यादा अमीर हूं, और इतना जगह जो है वो क्या हो गया, बर्बाद हो गया कि नहीं। लेकिन सरकार क्या करेगी, नहीं इसमें भी उत्पादन करना है और इसमें भी उत्पादन करना है। तो यहां पर देखिए उचित संसाधन का उचित उपयोग हो पाएगा कि नहीं, लेकिन प्राइवेट प्रॉपर्टी वाले में उचित उपयोग नहीं हो पाता है। नेक्स्ट डिमेरिट्स क्या है, चूंकि बराबर नजरों से सबको देखते हैं तो कुशल जो श्रमिक हो उसको प्रोत्साहन नहीं मिलता है। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो बहुत अच्छा काम करना जानता है और एक व्यक्ति है जो काम करना उतना अच्छा नहीं जानता है, अब दोनों को समान सैलरी दोगे तो जो अच्छा काम करना जानता है उसको बुरा तो लगेगा ना, तो इसीलिए क्या होता है, कुशल श्रमिक को प्रोत्साहन नहीं मिलता है। दो नंबर हो गया आपका, सरकार का पूर्ण नियंत्रण होने से आर्थिक स्वतंत्रता का अभाव रहता है। आर्थिक स्वतंत्रता मतलब हम ज्यादा अमीर होना चाहते हैं लोगों से अच्छा, हम अगर मान लीजिए कैपेबल है तो हम आगे बढ़ नहीं पाएंगे, क्यों? क्योंकि सरकार उस पर नियंत्रण करके बैठी हुई है, ठीक। नेक्स्ट, ये आपका आखिरी वाला पेज है, जल्दी खत्म करेंगे हम लोग, कितना 24-25 मिनट हो चुका है। सात नंबर टॉपिक क्या है, डिस्कस सोशलिज्म एंड कम्युनिज्म। देखिए वहीं से सोशलिज्म निकला हुआ है। सोशलिज्म क्या है, किसी आ, ऐसी अर्थव्यवस्था जिसपे उत्पादन पर किसी एक व्यक्ति का स्वामित्व न होकर पूरे समाज का हो, पूरे समाज का अधिकार हो, तो उसको क्या कहते हैं, समाजवाद कहते हैं।
और लाभ में सबका क्या हो, हिस्सा हो। ठीक, उसी के बाद क्या निकला है, कम्युनिज्म निकला हुआ है। कम्युनिज्म उससे थोड़ा और आगे बढ़ के है। क्या है वो कि देखिए, समाज पर तो सबका अधिकार होगा और लाभ पर भी, मतलब उस पर सभी लोग का बराबर अधिकार रखते हैं, यानी लोगों में कोई वर्गहीन, यानी कोई भी क्या मतलब क्लास नहीं होगा, कोई अमीर गमीर गरीब नहीं होगा, कोई पूंजी विहीन मतलब कि कोई ज्यादा पैसे वाला और कम पैसे वाला भी नहीं होगा, और राज्य विहीन मतलब कोई बंटवारा नहीं होगा, सब बराबर होंगे। तो ये था आपका कम्युनिज्म, इसको साम्यवाद कहते हैं। ठीक है, तो इसका देखिए, इसका झंडा वगैरह कुछ ऐसा है, चीन के जैसा वाला। ठीक है, अब ये जो कम्युनिज्म, सोशलिज्म और कम्युनिज्म का जो कॉन्सेप्ट लाया था, किसने लाया था? तो वो लाया था कार्ल मार्क्स महोदय ने, जो कि फोटो यहाँ पे है। इन्होंने इसका प्रतिपादित किया था, जिसको मार्क्सिज्म भी कहते हैं, सोशलिज्म भी कहते हैं, और आपका कम्युनिज्म, सब एक ही रूप है, थोड़ा सा अंतर अंतर करके है। ठीक, समझ में आया। नेक्स्ट आते हैं, नौ नंबर आपका है मिक्स्ड इकोनॉमी। ये मिक्स्ड इकोनॉमी क्या है? देखिए, इसके पहले हम लोगों ने दो इकोनॉमी पढ़ा है, कौन कौन सा? प्राइवेट इकोनॉमी और प्लान्ड इकोनॉमी। दोनों को मिक्स कर दीजिए तो वो हो गया मिक्स इकोनॉमी। जैसे यहां देखिए, सेफ ने क्या किया है, एक मिक्स सब्जी बना रहा है, एक तरफ प्राइवेट वाला मिलाया और एक तरफ पब्लिक वाला मिलाया, दोनों मिला के क्या बना दिया, मिक्स्ड इकोनॉमी बना दिया। चलिए, तो मिक्स्ड इकोनॉमी में क्या होगा? Mixed economy is an admixture of capitalism and socialism. Capitalism का मतलब हो गया आपको जो प्राइवेट प्रॉपर्टी था, और सोशलिज्म हो गया आपका जो प्लान्ड इकोनॉमी था, दोनों को मिला दिया तो क्या बन गया, मिक्स्ड इकोनॉमी। नेक्स्ट आते हैं, अच्छा इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? इसका कैरेक्टरिस्टिक्स बड़ा सिंपल है, coexistence of private and public enterprises, दोनों होते हैं, प्राइवेट भी होते हैं और पब्लिक भी होते हैं, दोनों का मिक्सचर है। इंडिविजुअल फ्रीडम, इसमें आर्थिक रूप से आप क्या है, स्वतंत्र है कुछ भी करने के लिए। ऐसा नहीं क्या कि हाँ वो जो पब्लिक वाला मिलाया हुआ है तो सरकार ही पूरा नियंत्रण करेगी, ऐसा नहीं है, उसमें ज्यादा इंडिविजुअल फ्रीडम भी होता है। मेरिट क्या है, इसमें अर्थव्यवस्था में संसाधन का सर्वोत्तम उपयोग होगा, क्योंकि सरकार भी देखेगी और हम प्राइवेट वाला भी देखेंगे। ठीक है, दो नंबर हो गया आपका। इस अर्थव्यवस्था सरकार कुछ ऐसे निर्णय भी ले पाती है जो सभी वर्गों के लिए समाज का कल्याण का रूप होता है। जैसे देखिए, अगर हमारे पास में मिक्स्ड इकोनॉमी ना हो, जैसे हमारा भारत क्या है, मिक्स्ड इकोनॉमी का हिस्सा है, तो जो गरीब लोग है सरकार देखती है कि नहीं, कैसे देखती है? जैसे बंगाल में क्या है, आ, वो लक्ष्मी भंडार पांच पांच सौ रुपया हर एक को मिल रहा है गरीब लोगों को, ठीक है। उसके बाद में जो एस टी एस सी है उसको हजार रुपया मिल रहा है। तो ये सरकार देख रही है ना कि जो गरीब है उसको थोड़ा सा उठाया जाए ऊपर में, ठीक है। ये किसमें संभव है, मिक्स्ड इकोनॉमी में है। और दूसरी तरफ क्या है, जो ज्यादा पैसा कमा सकते हैं वो और कमा रहे हैं, वो प्राइवेट इकोनॉमी हो गया, ठीक है। ये चीज है यहाँ पर। डीमेरिट्स क्या है, मिश्रित अर्थव्यवस्था, देखिए दोनों का मिला जुला रूप है, पूंजीवाद का और समाज का भी, वाद का भी है, लेकिन ज्यादातर किसकी तरफ झुकाव हो जाता है, ये झुक जाता है किसकी तरफ, पूंजीवाद की तरफ ही ज्यादा चला जाता है, क्योंकि जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला बात है। जो सरकारें आती है वो चंदे से आती है, और चंदा कौन देता है, पूंजीवादी लोग, तो ज्यादातर उसकी तरफ झुक जाता है।
दो नंबर, मिश्रित अर्थव्यवस्था में सरकार के तानाशाह होने का क्या होता है? भय होता है, हो सकता है, ठीक है, तो ये बना रहता है। चलिए नंबर दस आते हैं हम लोग, discuss how different economic system solve the most important economic question. जो हमारा economics से क्वेश्चन था, बहुत सारा क्वेश्चन था, हम लोग कैसे कैसे इसको सॉल्व करते हैं। देखिए चार मैंने आपको बताया है, कौन कौन सा? Private economy, planned economy, socialism, capitalism, और भी बहुत सारे हैं यहाँ पे, मार्क्सिज्म। तो ये सब मैंने हम लोगों ने चर्चा कर लिया है, तो इसमें दोबारा चर्चा करने की जरूरत नहीं है। अब ग्यारह नंबर टॉपिक आते हैं हम लोग, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस। देखिए थोड़ा जल्दी खत्म हो रहा है, लेकिन आप घबराइए मत, इसके बाद वाले जो वीडियो आएंगे ना आपका जो एमसीक्यू वो सब चर्चा करेंगे, उसमें आपको और क्लियर हो जाएगा। चलिए, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स क्या होता है? आपके गांव में या शहरों में ऐसा कोई जगह देखने को मिलता है जहां पर किसी एक आदमी का अधिकार नहीं होकर पूरा समाज का अधिकार होता है? आप मैदान देख लो, जो ग्राउंड होता है, ठीक है, प्ले ग्राउंड होता है, वो सब आके खेल सकते हैं ना। हाँ, भले झगड़ा करे, गैंग वैंग करे, अलग बात है, लेकिन होता सबका है वो, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं? कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस कहते हैं। अब चलिए ये फोटो में थोड़ा ध्यान दीजिए, ये आपका तालाब है, गांव का एक तालाब है जो किसी का नहीं है, सबका है। तो एक आदमी आया मछली पकड़ने के लिए, क्यों? क्योंकि सबका है तो हम भी कर सकते हैं, वहां पे नहाने भी आ सकता है और ये भी। तो एक आदमी आके मछली पकड़ के लेके गया, अब बताइए क्या होगा? इसी को क्या कहते हैं? कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज कहते हैं। तो कुछ संसाधनों पर किसी विशेष व्यक्ति का अधिकार ना होकर सामाजिक लोगों का अधिकार होता है, जिसे क्या कहते हैं? कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज कहते हैं। जैसे गांव का चौराहा, ठीक है, या फिर गांव का और भी बहुत सारा चीज हो सकता है, तालाब हो सकता है, और आपका कम्युनिटी हॉल होता है, ठीक है, सबका अधिकार होता है। अब ये ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स क्या है? जब सबका अधिकार होगा ना, ये आदमी ने आया मछली मार के गया, दूसरे को भी लगा अरे भाई हम भी मारेंगे क्योंकि हमारा भी तो अधिकार है उस पर, तो वो भी आके इसमें मारना स्टार्ट किया, तीसरा भी आया, चौथा भी, ये सब पूरा गांव भर गया इसमें। अब क्या होगा? वो जो प्रॉपर्टी था वो खराब होना स्टार्ट होगा कि नहीं? क्योंकि लोग ध्यान नहीं देंगे, उसको क्या करेंगे, जितना ज्यादा उसमें निचोड़ सके उसमें। तो आप जो आप लोग देखते होगे ना कि बहुत जगह पे क्या होता है, जो गांव में जो मैदान वगैरह होता है, एक आदमी आके खेला, दूसरा भी आता है, तीसरा भी आता है, पूरा गांव को ही बर्बाद, मतलब गांव का जो मैदान होता है वही खराब हो जाता है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं? ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स कहते हैं। तो चूंकि कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स पर समाज के सभी लोगों का अधिकार होता है, जिससे उस, उस संसाधन पर प्रयोग लोग अपने फायदे के लिए इतना अधिक प्रयोग करने लगते हैं कि भविष्य में समाप्त होने पे आ जाता है, जिसको क्या कहते हैं? Tragedy of common. चलिए एग्जांपल देते हैं। एक आम का पेड़ उग गया या अमरूद का पेड़ उग गया, तो बताइए वो समाज में सभी लोगों का अधिकार उस पे है, तो उस आम का पेड़ का जो है, वो आम का पेड़ का जो फल है आम, वो कभी भी पकने वाला है नहीं, क्योंकि थोड़ा सा कच्चा ही रहेगा तो लोग क्या करेंगे, भाई आज ही तोड़ लो नहीं तो कोई और तोड़ के ले जाएगा, तो वो पकने वाला नहीं होता, यानी उसका ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स हो जाता है। जो सभी के लिए है वो नहीं बचता है। लेकिन हाँ, कोई अगर प्राइवेटली उसको रखता है तो वो पका हुआ ही फल खाएगा, लेकिन सभी के लिए है तो सभी उसमें क्या होता है, टूट पड़ते हैं। नेक्स्ट, लेकिन इसका सोल्यूशन है, क्या सोल्यूशन है? कोऑपरेटिव सोसाइटी।
आप बता, आपके मन में आ भी रहा होगा सर ये तो बात है कि कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज का मतलब प्रॉब्लम होता है जिसको ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स कहते हैं, लेकिन हर एक मैदान में या चारागाह में आप क्लब का नाम सुने होंगे, जो क्लब उसकी देखभाल करता है, जिसको कहते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी। वो क्या करता है, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज पर ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स की स्थिति उपस्थित ना हो, इसके लिए हर समाज में उपस्थित कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज पर एक कोऑपरेटिव सोसाइटी का निर्माण होता है। जो क्लब का निर्माण कर लो या और सब चीज का निर्माण, तो वो क्या करती है, उसकी देखभाल करती है कि हाँ वहां गंदा वगैरह ना हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपके वहां मैदान है, कोई कोई प्लेग्राउंड है जहां पे बाजार लगता है, सप्ताह सप्ताह एक दिन बाजार लगता है, तो वहां बाजार लगेगा तो सभी के लिए सब आके बाजार लगा देता है, तो गंदा हो जाएगा। अब गंदा होगा तो साफ कौन करवाएगा, तो वहां एक क्लब का मेंबर का आदमी होता है जो पैसे उठाता है सबसे कि चलिए आप गंदा करने वाले हो, हम इसको साफ करेंगे। तो वो लोग क्या करते हैं, दस रुपए बीस रुपए करके पैसा देते हैं और वो साफ भी हो जाता है। तो जो कोऑपरेटिव सोसाइटी बना वो क्या करता है, उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन करने की कोशिश करता है। क्लियर? बारह नंबर टॉपिक पे आते हैं, डेवलप्ड इकोनॉमी। हमारे भारत, हमारे पूरी दुनिया में कुछ ऐसे कंट्री है जो बहुत गरीब है, कुछ ऐसे हैं जो डेवलपिंग, डेवलप हो रहे हैं, जैसे हमारा भारत है डेवलप हो रहा है, और कुछ ऐसे कंट्री होते हैं जो डेवलप्ड हो चुके हैं, जिसका पहचानेंगे कैसे कि वो डेवलप हो चुका है, तो उसमें दो चीजें हैं। पहला है आपका कि उसमें प्रति व्यक्ति आय बहुत ज्यादा होगा। जैसे हम लोग कितना कमाते हैं साल भर में, दो ढाई लाख रुपया कमाते हैं, वो लोग बीस पच्चीस लाख रुपया साल भर का कमाएंगे। देखिए यहाँ पर विकसित अर्थव्यवस्था में लोगों का रहन सहन क्या होगा, काफी ऊंचे स्तर पे होता है। एक तो यहाँ पर मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स बताया कि इसका डेवलप्ड का, एग्जाम में शायद डेवलपिंग का भी आता है, डेवलपिंग कंट्रीज का या डेवलपिंग इकोनॉमिक्स का क्या आ, मतलब उसका क्या विशेषता होता है, तो वो विशेषता ऐसा ही है कि भारत का समझ लीजिए कि प्रति व्यक्ति आय धीरे धीरे बढ़ेगा, रहन सहन जो अभी है वो मिडिल क्लास टाइप का है, लेकिन धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, डेवलप्ड इकोनॉमी। क्लियर? तो हम लोगों ने आज वाले क्लास में जिसमें लेसन नंबर टू को हमने कंप्लीट किया, कंप्लीट इन द सेंस बहुत शॉर्टली गए हम लोग, लेकिन आपका एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है ना उसके लिए इनफ है। देखिए यह सब हमने टॉपिक को कंप्लीट किया और आपका क्वेश्चन किस प्रकार से आता है, MCQ, very short answer question और एसएक्यू। अगले वाले वीडियो में हम लोग इस तीनों पर चर्चा करेंगे, पहले एमसीक्यू पे, फिर हम लोग करेंगे वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन पे और फिर एसएक्यू पे। और आपको बता दूं कि Application में आपका economics पे आएंगे, लेसन नंबर टू पे आएंगे। यहाँ देखिए मैंने स्टडी मटेरियल यहाँ पर है, उसी के नीचे ये वीडियो आ जाएगा। इसमें देखिए एमसीक्यू दिया हुआ है, इसमें एमसीक्यू दिया हुआ है, अरे क्या हो गया, यहाँ देखिए लेसन नंबर टू में एमसीक्यू दिया हुआ है। इसको आपको क्या करना है, प्ले करना है। प्ले करना मतलब क्या कि आप खेलिए इसको, ठीक है। आपको एमसीक्यू जैसा गेम होता है ना वैसे खेल सकते हैं। वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, नोट्स, इसी को समझाएंगे हम अगला वीडियो में, और ऐसे की नोट्स दिया हुआ समझाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे।